Hello friends, welcome welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल ar SQUAD के tricks and cheat codes के 839th episode में, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। स्टूडेंट्स, अगर आपका JEE Main में स्कोर 60, 70, 80, 90, 100 इस रेंज में अटकता है, अगर आपको अपने स्कोर को इंक्रीज करना है 170, 180 इस रेंज में लेकर के जाना है, जिससे कि आपका 98, 99 परसेंटाइल और एनआईटीज आपके जो सिक्योर हो पाए, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये चीज़ किस तरीके से कम टाइम में हो सकता है, तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप एनरोल कर लो जल्दी से हमारे JEE Main 2024 के एक्सक्लूसिव Tricks कोर्स में। इस कोर्स के थ्रू मैं आपको सिखाऊंगा सारे के सारे tricks, logical and scientific tricks, किस तरीके से आपको एग्जाम टाइम सिनेरियो में उन ट्रिक्स को अप्लाई करना है, किस तरीके से JEE Main के पेपर्स में वो ट्रिक्स लगते हैं, on spot exam time scenario में आपको किस तरीके से ट्रिक्स लगाना है, पूरा का पूरा माइंडसेट डेवलपमेंट आपका होगा। एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स है 10 घंटे का, और इस 10 घंटे के कोर्स में आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में भी बेनिफिट मिलेगा और सेकंड अटेम्प्ट में भी जो है बेनिफिट मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सारी डिटेल्स आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो और जाकर के एनरोल कर सकते हो। कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमारी टीम को WhatsApp करके उनसे अपने क्वेरीज को सॉल्व करवाने के बाद में आप इस कोर्स के अंदर में एनरोल कर सकते हो। लेकिन एनरोल जरूर से कर लेना, क्योंकि ये कोर्स आपका गेम चेंज कर देगा, आपके JEE Main 2024 में आपको सक्सेसफुल बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो देखो यार, यहाँ पे मैंने आपके सामने दोबारा से क्वेश्चंस ले लिया वेव्स के चैप्टर से। वेव्स के चैप्टर से कुछ और क्वेश्चंस मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। पिछला एपिसोड अगर आपको याद होगा, एपिसोड नंबर 837 में मैंने ए I triple E 2004 से लेकर के क्वेश्चंस 2008, और मैंने आपके सामने देखो कितने सारे क्वेश्चंस कराए थे 2014 के, 2023 के, और फिर एपिसोड नंबर 838 में <coughs> मैंने जो क्वेश्चंस कराए थे वो थे 2019 के, 2022 के इतने सारे, और 2023 के इतने सारे क्वेश्चंस मैंने आपको कराए थे। तो ये सारे जो वीडियोस है ना, इससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। आपके आने वाले JEE Main में जो है यही सारे क्वेश्चंस आपके रिपीट होने वाले हैं। नहीं मानते हो, मैं आपको दोबारा से समझाता हूँ कैसे। जैसे आप इस क्वेश्चन को देखो, 2021 में आया, ठीक है। A sound wave of frequency 245 hertz travels with a speed of itna along the positive x-axis. Each point of the wave moves to and fro through a total distance of 6. What will the mathematical expression of the traveling wave? Simple सा बात है, देखो ऐसे ऐसे जा रहा है, to and fro, to fro, to ऊपर फ्रो नीचे, समझो 6 सेंटीमीटर, तो एम्पलीट्यूड तो 3 का होगा ना, तो एम्पलीट्यूड 3 का होगा, तो पहले ही ये दोनों ऑप्शन आपके खत्म हो गए, इधर 3 इधर 3, तभी तो टोटल डिस्टेंस आपका दिया ना to and fro with total distance of 6। Clear हो गया। <clears throat> अब आप देखो, बात को समझना, बात को आप समझना। अब आपको खाली, आपको क्या देखना है, खाली आप फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी आप खाली देख लो, ठीक है, खाली आप फ्रीक्वेंसी देख लो, फ्रीक्वेंसी ओमेगा देख लो, omega is 2 pi f, omega is 2 pi f, so 2 into pi into frequency 245 question में दिया हुआ है, क्लियर है। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास में, 245 इंटू 2, ये आपके पास में हो जाएगा 490 पाई, ठीक है। और 490 पाई, पाई का मतलब कितना हो गया 3.14, तो 490 इंटू 3.14 अप्रोक्सीमेटली इसकी वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी 1500 के आसपास। ये 500 के आसपास है, 3 के आसपास है, तो 1500 के आसपास हो गया ना। 1500 के आसपास हो गया तो आपका ये ऑप्शन हो गया ना, ये ऑप्शन 0.2 एलिमिनेट, ये आपका एलिमिनेट हो गया ना। <clears throat> क्या आपको यहां पर बात समझ में आ रही है? क्या आपको यहां पर बात समझ में आ रही है? तो option D is the fucking correct answer. अब आप देखो ये क्वेश्चन आपने सॉल्व किया, मान लो आप घर में बैठे हो, 2021 का क्वेश्चन सॉल्व करते हो, तो आपका कंसेप्ट क्लैरिटी हो गया ना कि इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना होता है। अब आप देखो, आप अगर JEE Main 2022 में जाते हो एग्जाम देने और ये क्वेश्चन आपके सामने आता है, कितना आसानी से आप इसको सॉल्व कर लोगे। सेम कंसेप्ट पे क्वेश्चन है, क्या दिया आपका, travelling in positive x direction, frequency 100 दिया है। फ्रीक्वेंसी अगर 100 दिया आपका तो ओमेगा कितना होगा, 2 pi into frequency which is 2 pi into 100 which is 200 pi, 200 pi, ठीक है, यस और नो। अच्छा 200 पाई इक्वेशन क्या होता है, sine omega t minus k x, omega t minus k x ऐसा एक्सप्रेशन होता है। तो ओमेगा टी आप चेक करो कहां पे 200 पाई है, 200 पाई टी, तो ऑप्शन डी में देखो पाई 200 टी। बाकी चीजें आपको चेक करने की जरूरत ही नहीं है, बाकी सब में आप देखो कुछ अलग ही एक्सप्रेशंस दिया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ आपको ऑप्शन है डी करेक्ट। क्लियर है? फिर भी अगर आपको चेक करना है, अगर आपकी मन की तसल्ली के लिए मैं बताऊं तो के की वैल्यू होती है 2 पाई बाई लैम्डा, जो के है ना एक्स का कोएफिशिएंट, तो k is 2 pi by lambda, lambda is 4, तो 2 पाई बाई 4, तो पाई बाई 2 सेंटीमीटर में पाई बाई 2 इज 0.5 पाई, तो 0.5 पाई सेंटीमीटर में ये आपका आ गया ना answer option D. So option D is the fucking correct answer. तो सोचो अगर कोई बच्चा ये क्वेश्चन घर में कर ले, क्या वो इस क्वेश्चन को नहीं कर सकता? यही JEE Main का चीट कोड्स है, समझो। JEE Main में रिपीटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं, JEE Main में नए सवाल नहीं आ रहे। मैं बार बार आपको चिक चिक के चिल्ला चिल्ला के आपको कह रहा हूं कि PYQs को आप करो। अब आप सोचो <clears throat> ये क्वेश्चन कितना आसान है। मैंने आप लोगों को सिमिलर कंसेप्ट पे जो क्वेश्चन कराया, आप देखो एपिसोड नंबर 837 में मैंने आप लोगों को ये क्वेश्चन कराया था, वेव वेलोसिटी पार्टिकल वेलोसिटी का रिलेशन 2014 में आया था, 10 साल पहले आया था। फिर मैंने आप लोगों को एपिसोड नंबर 838 में फिर से एक सवाल कराया था, देखो maximum particle velocity wave velocity 4 times relation 2022 में आया था। ये देखो एक सवाल और मैं आपको कराता हूं 2022 का। तो सेम कंसेप्ट पे दस-दस सवाल, दस-दस साल पहले सवाल आ चुके हैं, वो सेम आपके दोबारा से आ रहे हैं। क्या दिया आपको, wave velocity becomes equal to particle velocity maximum. तो इसको डिफरेंशिएट करोगे आप तो आपका आएगा 2 कॉस समथिंग और फिर टी का कोएफिशिएंट जो है चेन रूल से ओमेगा बाहर आ जाएगा। तो ये आपकी मैक्सिमम पार्टिकल वेलोसिटी 2 ओमेगा के बराबर है, ठीक है। पार्टिकल वेलोसिटी कैसे आएगा, डिफरेंशिएट करके आएगा। डिफरेंशिएट किया तो हमको मिला 2 ओमेगा कॉस अंदर की सारी चीजें। तो ये कॉस वाला एक्सप्रेशन जब 1 होगा तो मैक्सिमम पार्टिकल वेलोसिटी आएगा, मतलब maximum particle velocity is 2 omega.
और ये जब इक्वल हो रहा है वेव वेलोसिटी के, वेव वेलोसिटी मतलब क्या है, lambda into frequency, lambda into frequency, ठीक है। <clears throat> लैम्डा क्या है देखो, 2 pi by lambda is k, so lambda is what, 2 pi by k, और omega is what, 2 pi into frequency, so frequency is omega by 2 pi. तो लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी अगर आपको करना है तो आप जब प्रोडक्ट करोगे तो 2 पाई 2 पाई वैसे ही कटेगा, ओमेगा बाई के ही बचेगा, तो डायरेक्टली आप ओमेगा बाई के भी कर सकते हो। So this is omega by k, तो ओमेगा से ओमेगा कटेगा, के की वैल्यू हाफ आ जाएगी। क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूं? क्या मैं यहां पे कुछ गलत कर रहा हूं? एक बार मैं चेक कर लेता हूं, ठीक है, एक बार मैं यहां पर जो है चेक कर लेता हूं कि कुछ मैं गलत तो नहीं कर रहा। तो यहां पर मैं दोबारा से देखता हूं एक बार। <clears throat> सो मेरा क्या है, A transverse wave is represented by this. The value of wavelength in centimeter for which the wave velocity becomes equal to the maximum particle velocity. Wave velocity कितना है मेरे पास में? वेव वेलोसिटी मेरे पास में है omega by k. Wave velocity मेरे पास में है ओमेगा बाई के, ठीक है, क्योंकि के जो है वो है 2 पाई बाई लैम्डा, तो लैम्डा है 2 पाई बाई के, और ओमेगा है 2 पाई एफ, एफ है ओमेगा बाई 2 पाई। तो lambda into frequency wave velocity होता है, दोनों को मल्टीप्लाई अगर मैं करूंगा 2 पाई से 2 पाई कटेगा, ओमेगा बाई के मेरा आएगा, ठीक है। तो wave velocity is omega by k, ये तो मेरा हो गया omega by k. This is equals to, this is equals to maximum particle velocity. Maximum particle velocity मेरा है 2 ओमेगा, ये मेरा है 2 ओमेगा, ठीक है, ये मेरा है 2 ओमेगा, ठीक है। डिफरेंशिएट करूंगा, ओमेगा बाहर आएगा, ये आएगा, तो ओमेगा से ओमेगा कटा, मेरा के का वैल्यू कितना आया, हाफ, ठीक है। अब के का वैल्यू अगर हाफ आया तो यहां से लैम्डा निकाल लो, के का वैल्यू हाफ आ गया ना, तो यहां पे पुट कर दो आप हाफ, तो लैम्डा कितना हो जाएगा, 4 पाई हो जाएगा। तो answer is option A is the fucking answer, option A is the fucking answer. कितना आसान है देखो, कितना आसान है। अगर आपने PYQs किया है तो ये क्वेश्चन जैसे मैं भी थोड़ा सा अटका, बट क्योंकि हमने PYQs कर रखा है, हमने ये क्वेश्चन सॉल्व किया, ये क्वेश्चन सॉल्व किया, हमने पिछले एपिसोड्स में क्वेश्चंस देखा, 2014 में आ रखे हैं ऐसे क्वेश्चन, 2022 में आ रखे हैं, तो we know कि करने से आंसर आएगा, कॉन्फिडेंस है हमारे में। जो भी है कैलकुलेशन वगैरह देखो क्या हो रहा है क्या नहीं, करते चले जाओ, आंसर आपका श्योर शॉट आना है गारंटी से। अब आप देखो इस क्वेश्चन को, कितना इजी क्वेश्चन है, JEE Main 2022 का क्वेश्चन है। आप बताओ इस क्वेश्चन में क्या रखा है, वेलोसिटी पूछा है, लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी करना है, ठीक है। अब आप देखो ध्यान से, ये ओमेगा जो है, ओमेगा है आपका 800 पाई बाई लैम्डा, 800 पाई बाई लैम्डा अगर आप ध्यान से देखो तो, ठीक है।
ठीक है ना। आपका ओमेगा अगर आप देखो, ये ओमेगा टी पूरा है ना, ओमेगा टी, और के एक्स की वैल्यू अगर आप देखो तो वहां से आपका क्या है, 2 pi by lambda, K is 2 pi by lambda. Actually expression हम ऐसे लिखते हैं ना, omega t minus K x, इस फॉर्मेट में। तो ओमेगा आपका 2 pi by lambda into 400 से कंपेयर हो रहा है, मतलब 800 पाई बाई लैम्डा से कंपेयर हो रहा है, और आपका 2 पाई बाई लैम्डा से आपका के कंपेयर हो रहा है, है ना, 2 पाई बाई लैम्डा से के कंपेयर हो रहा है। तो वेव वेलोसिटी क्या है, लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी, क्लियर है। तो लैम्डा तो लैम्डा है, और फ्रीक्वेंसी यहां से आप निकाल लो। फ्रीक्वेंसी कैसे निकलेगा, ओमेगा को लिख दो 2 पाई एफ, तो एफ की वैल्यू आ जाएगी, यहां से 2 पाई डिवाइड लगा दो, पाई से पाई काट दो, 400 बाई लैम्डा आ जाएगा एफ का वैल्यू, तो 400 बाई लैम्डा आ जाएगा एफ का वैल्यू। तो लैम्डा से लैम्डा कटा, 400 आ गया ना आंसर प्रोडक्ट लेने पे। लैम्डा एफ का प्रोडक्ट ले लिया मैंने, lambda as it is, frequency 400 by lambda, lambda से लैम्डा कट गया, आंसर मेरा क्या हो गया, 400 हो गया answer. This is the correct answer, as simple as that. इतने आसानी से जो है JEE Main के सवाल आपके बनते हैं, बस आपको क्या है, तैयारी अच्छे से करनी है, ठीक है। तैयारी अच्छे से करोगे, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ PYQs को सॉल्व करो। मैं बैक टू बैक एपिसोड्स ले रहा हूँ, ये एपिसोड नंबर 839 था। 839 एपिसोड्स आपको पूरे यूट्यूब में किसी चैनल में नहीं मिलेंगे जहां पे PYQs कराए गए हैं, ठीक है। आप सोच सकते हो ये खजाना है। लिंक डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का फॉलो करो, हर वीडियो में 3-4 <coughs> क्वेश्चंस है, तो आप सोचो 2-3 हजार क्वेश्चंस PYQs, वो भी ट्रिक्स से, चीट कोड से, जहां जहां आपको ट्रिक्स जुगाड़ बता पाता हूं मैं बताता हूं, ऑप्शंस एलिमिनेट करने का तरीका बताता हूं, टेक्निक बताता हूं कैसे आपको JEE Main को टैकल करना है। ये सारी चीजें आपको कहीं नहीं मिलेगी, इसलिए चैनल को भी आप लोग जो है सब्सक्राइब करके रखो। और एक्सक्लूसिव ट्रिक्स कोर्स जो हमारा चलता है काफी फेमस, उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, उसमें भी आप एनरोल करो। स्ट्रक्चर्ड ट्रिक्स कोर्सेज होते हैं, उससे आप अपना काफी स्कोर को जो है बूस्ट कर पाओगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाओ, चेकआउट करो, एनरोल करो, अपने JEE Main 2024 में जो है अपने अच्छे रिजल्ट को सिक्योर करके टॉप एनआईटीज को सिक्योर करो। चलो बाकी तो बस यही बात है। तो यार I hope आपको ये tricks and cheat codes की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना अपने बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म का मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।